हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके साथ मलाई से घी किस तरीके से तैयार कर सकते हैं, बहुत ही परफेक्ट तरीका लेकर के आई हूँ। तो ये मैंने ईनो लिया है। बहुत सारे लोग मलाई में ईनो डाल करके घी तैयार कर रहे हैं, तो मैंने सोचा चलिए मैं भी ट्राई करती हूँ। तो क्या आपको लगता है कि मलाई में ईनो डाल देने से घी बहुत ज़्यादा निकलता है? मुझे तो ऐसा कुछ भी नहीं लगता। तो आज मैंने इस मतलब बहुत ही नेचुरल तरीके से मलाई से घी निकाला है और मैंने इसी को शूट किया और आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास दो बाउल में मलाई इकट्ठा हो गई थी, जो हम दूध से निकाल करके रखते हैं, फ्रिज में हम रखते जाते हैं। और ये लगभग पंद्रह से बीस दिन की मलाई है। तो दो बाउल में हो गई थी, तो मैं आज मतलब घी बना रही थी तो मैंने वीडियो शूट कर लिया। तो अभी एक बड़ा बाउल लिया है, बाउल में हम बड़े बाउल में सारी मलाई को एक साथ ऐड कर लेते हैं और फटाफट से इससे बनाना शुरू करते हैं। तो अब हमारी जो मलाई है ना, एक बाउल में मैंने इकट्ठा ले ली है। तो इसमें कोई ज़रूरत नहीं है पहली चीज़ मलाई में कुछ भी डालने की। जो पहले घी बनता था ना, बहुत ही नेचुरल तरीके से बनता था और बहुत ही ज़्यादा अच्छा खुशबूदार बनता था। तो वो खुशबूदार और परफेक्ट घी किस तरीके से बनाएंगे, कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स होती हैं जिनको आप अगर मतलब फॉलो करें तो आपका जो घी है वो बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। एक्स्ट्रा फालतू की चीज़ें हमें डालने की मलाई में कोई ज़रूरत नहीं रहती है। इस जिस चीज़ में मतलब नेचुरल तरीके से जिस चीज़ को बनाया जा सकता है उसमें कोई भी एक्स्ट्रा मतलब इधर उधर की चीज़ें क्यों ही ऐड करनी। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि ईनो वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है, ना तो मैंने डाला है। तो यहाँ पे सिर्फ मैंने मलाई को एक बड़े बाउल में ट्रांसफ़र किया और मैं आपको दिखा रही हूँ कि लोग ईनो का यूज़ कर रहे हैं, लेकिन आज मैं ये बिना ईनो डाले ही इस घी को बना करके तैयार करूँगी, वो भी बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही परफेक्ट तरीके से। घी वगैरह में ईनो की कोई ज़रूरत नहीं है। खाने की बहुत सारी चीज़ों में ईनो का हम यूज़ करते हैं, वो बात अलग की है, बट घी में किसी भी चीज़ को डालने का कोई, बहुत सारे लोग आटा डाल देते हैं, बहुत सारे लोग ईनो डाल रहे हैं, तो मुझे समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों ही करते हैं, क्योंकि कोई चीज़ नेचुरल बनाई जा सकती है तो उसमें मतलब फालतू की चीज़ें क्यों ही ऐड करना। तो बहुत सारे लोग मेरे तरीके से नेचुरली बनाते भी होंगे, बहुत सारे क्या सभी लोग, ज़्यादातर लोग तो इसी तरीके से बनाते हैं। कुछ लोग हैं जो मतलब ऐसा कुछ कर रहे हैं थोड़े से उसके चक्कर में। लेकिन कोई बात नहीं, मैंने बस एक स्पैचुला लिया है और बस इसे मैंने कंटिन्यू सेम डायरेक्शन में मिक्स किया है। हाथ का भी यूज़ नहीं किया, सिर्फ स्पैचले से मैंने मिक्स किया, इसमें कुछ भी नहीं डाला है। बस जब आप फ्रिज से मलाई निकालें ना घी बनाने के लिए, तो लगभग एक से डेढ़ घंटे पहले ही मलाई को निकाल करके फ्रिज से बाहर एक घंटे पहले रख दें, एक से डेढ़ घंटे पहले। बस आपको और कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसे सेम डायरेक्शन में मुश्किल से तीन से चार मिनट आप जब चलाओगे तो इस तरीके से ये जो मक्खन है और दूध है ये अलग-अलग सा इस तरीके से दिखने लगेगा, बिल्कुल दानेदार सा ये मक्खन तैयार होगा। और यहाँ पे अब हमने जब इस तरीके से मतलब ये मक्खन निकल जाए तब हम एक कढ़ाई ले लेंगे और कढ़ाई में ठंडा पानी ले लेते हैं, क्योंकि मक्खन को हमें धुलना पड़ेगा इसलिए। और बाउल हमारा थोड़ा सा मतलब छोटा पड़ रहा है, जिस हिसाब से मलाई है उसके हिसाब से बाउल थोड़ा सा छोटा है, लेकिन जितना जगह है उतना हम इसमें पानी डाल देते हैं। लगभग एक से डेढ़ गिलास हम पानी डाल रहे हैं, बिल्कुल चिल्ड ठंडा वाटर यूज़ करना है। तो यहाँ पे हमने ठंडा पानी डाला है और आप देख सकते हो हमारा जो मक्खन है बिल्कुल परफेक्ट अच्छा थिक मक्खन निकल के आया है। बिल्कुल भी मतलब दूध अलग है, पानी अलग है और मक्खन अलग निकल रहा है। तो अब हम स्पैचुला हटा देते हैं और हाथ की मदद से हम बटर को अलग करेंगे बटर मिल्क से। तो यहाँ पे हम बिल्कुल लड्डू की तरीके से बटर को अलग कर देते हैं। इस तरीके से लड्डू बनाते जाएंगे और ठंडे पानी में डालते जाएंगे। जो हमने कढ़ाई में ठंडा पानी डाला है बस उसी में मतलब ठंडे पानी में इस बटर को ऐड करते जाएंगे। तो इस तरीके इस तरीके से करते हुए लगभग मेरे चार से पाँच बटर के लड्डू तैयार हो गए थे। और बहुत ही परफेक्ट तरीका है, आप इसी तरीके से बना करके देखिएगा, आपका जो घी है बिल्कुल परफेक्ट तैयार होगा। आपको कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ें डालने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे ये जो बटर मिल्क है इसे हम हटा देंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पुराना हो जाता है, इसलिए हमें इसका यूज़ भी नहीं करना चाहिए। अगर आप लगभग चार से पाँच दिन की मलाई का बना रहे हो घी, तभी आप इस बटर मिल्क को यूज़ करिएगा, नहीं तो मैं सजेस्ट करूँगी कि इसे आप बिल्कुल मतलब हटा दें, फेंक दें। तो अब आपको दिखा दूँ मैं कि ये बटर हमारा कितना परफेक्ट और थिक बना है। तो इसे हम पानी में अच्छे से निचोड़ निचोड़ के धुल लेते हैं। जो भी एक्स्ट्रा बटर मिल्क होगा ना वो निकल जाएगा और बटर वगैरह हमारा अच्छे से साफ़ हो जाएगा। तो इसी तरीके से हमें सारे बटर को धुल लेना है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जब आप जिस बाउल में मतलब मलाई इकट्ठा करते हो ना घी बनाने के लिए, उसमें आप जब एक हफ़्ते या चार दिन की जब मलाई डाल दें तब आप उसमें दो से तीन चम्मच मतलब दही डाल देते हो ना, तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है।
घी में। तो जब भी इकट्ठा करें तो उसमें दही ज़रूर से डालें और अच्छे से मलाई के साथ दही को मिक्स कर दें। उसके बाद आप डे बाय डे मलाई इकट्ठा करते रहें, आपका जो घी है बहुत ही अच्छा खुशबूदार तैयार होगा। तो यहाँ पे हमने बटर को अच्छे से धुल लिया था, साफ़ पानी से लगभग दो से तीन बार पानी डाल करके साफ़ कर लिया था। और अब इस बटर को मैंने चढ़ा दिया है गैस पे पकने के लिए, जिससे कि हमारा घी तैयार हो पाए। तो अभी मैंने गैस की फ्लेम को हाई कर रखा था, जिससे कि इसमें एक अच्छा उबाल आ जाए। अब गैस की फ्लेम को हम स्लो कर देंगे, बिल्कुल स्लो गैस में हम इसे आराम से पकाएँगे। और जिस तरीके से मैंने मक्खन साफ़ सुथरा से तैयार किया है ना तो इसे धुलने से बहुत ही मतलब ये जब घी आप पकाओगे ना तो बहुत कम टाइम लगता है घी को पकने में। अगर आपके मतलब मक्खन में बटर मिल्क रह जाता है तो वो उतना ही टाइम उधर पकने में लेता है, इसलिए इसे अच्छे से धुल लें बटर को पहले ही और पकने के लिए उसके बाद रखें। तो इस तरीके से आप देखोगे लगभग पाँच से छः मिनट के बाद ही आपका जो घी है वो बिल्कुल परफेक्ट ऑलमोस्ट पक जाएगा। यहाँ पे हल्का और कलर लाना है मुझे, घी बिल्कुल परफेक्ट पक चुका है। बहुत ज़्यादा मैंने वीडियो को स्किप नहीं किया है, सारी चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर की हैं। अब इसमें डार्क गोल्डन कलर आ चुका है तो हम गैस को ऑफ़ कर देंगे, क्योंकि घी बहुत ज़्यादा गर्म है तो धीरे धीरे ये और डार्क हो जाएगा जैसा हमें चाहिए होगा। तो जब भी ऐसा डार्क गोल्डन कलर आए ना, तभी आप इसे बंद कर दीजिए और थोड़ा सा चलाते रहिए, क्योंकि ये बबल से बन रहे हैं ना, बहुत ज़्यादा गर्म होने की वजह से ये बबल्स से बनते रहते हैं। गैस को ऑफ़ करने के बाद भी आपको स्पैचले से इस तरीके से इसे मिक्स करते रहना है। जब ये बबल शांत हो जाए ना, तभी आप इसे ठंडा होने के लिए छोड़िएगा, क्योंकि अगर आप ऐसे ही छोड़ दोगे तो ये ऊपर आ जाएगा और घी हमारा वेस्ट चला जाएगा। तो यहाँ पे ये बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है और अब हम घी को छान लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने जब पुराना घी बनाया था वो आपको दिखा देती हूँ। तो जिस मतलब कंटेनर में मैंने घी को रखा था उसमें आपको मैं दिखा रही हूँ कि कितना परफेक्ट और दानेदार हमारा घी बन कर के तैयार होता है। तो फ्रेंड्स, हमेशा मैं इसी तरीके से इसी प्रोसेस के साथ बना करके घी तैयार करती हूँ और हमारा जो घी है बहुत ही परफेक्ट और बहुत ही ज़्यादा खुशबूदार बन करके तैयार होता है। तो घी बनाने के मैंने बहुत सारे वीडियो पहले भी शेयर किए हैं, आप देख सकते हो। कभी भी मैंने एक्स्ट्रा कोई चीज़ वैसी चीज़ें नहीं ऐड की हैं। जो मैं कहती हूँ कि जो चीज़ ऐसे ही बन सकती है उसमें कोई भी मतलब एक्स्ट्रा चीज़ ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और मैंने बहुत परफेक्ट और मतलब नेचुरल तरीके से घी बना करके तैयार किया है। बहुत ही परफेक्ट घी भी बना है, आप देख सकते हो। मुश्किल से हमारे कंटेनर में दो मतलब दो उंगली के बराबर का घी रहा होगा थोड़ा सा, और सारा घी ये अभी का है लगभग पंद्रह दिन की मलाई का।
तो कहने का मतलब इतना सा है कि बहुत ही अच्छी क्वांटिटी में हमारा घी निकला है। तो यही है परफेक्ट तरीका, बिल्कुल भी कढ़ाई में नहीं चिपका है, परफेक्ट है। इस कढ़ाई में आप सब्ज़ी वगैरह बना सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो फ्रेंड्स, आप भी मेरी इस ट्रिक को यूज़ करिए और इसी तरीके से घी बनाइए। आपको मेरी आज की ये वीडियो अगर थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.